इंडिया वर्सेज पांगलादेश टुटेंटी वर्ड कप में दोन अंबर के खेले जाने वाली मैच के उपर गहरा चुके हैं संकर के बादर जी हाँ दोस्तों एडिलेट में पिछले कुछ दिनों से लगातार बारीश हो रही है बारीश के चलते इंडिया और पांगलादेश का मैच काफी प्रभावित हो सकता है इडिलेट में खेले जाने वाले इस मैच का बेसबरी से इंतिचार कर रहे हैं फैंस के लिए चिंता जनक खबर द्टा वर्ट कप में भारत और पांगलादेश के बिद्वार को भिड़न्त होनी आये Beijing काफी प्रभी तीटी वर्ट कप में बुद्वार को एडिलेट के मैदान तो भारत और पांगलादेश की भिलन्त होनी A भारत का चौता मैशा और एडिलेट के मैदान से बेहती चिंताजनक खबर सामने निकल कर आ रही है दरसल पिछले कुछ दुने सो लगातार एडिलेट में बारिश हो रही है मंगलवार को सुखर भी बारिश होई थी और दिन भद मौशन खराब बना हुआ था बारिश के होने के असार बुद्वार को भी दिखाई दे रहे हैं अब संकत इस बात का है कि अगर बुद्वार को भारिश हुआ तो भारत लिए का फिछिंताजनक विशय रहेगा और भारत उसे फाइनल में जाने का समिकरन बिगर सकता है मौसम विवाग की माने तो एडिलेट में सुवा से ही बारिश होगी लेकिन जिस वक्त भारत और बंगला देश का मैश होना है उस वक्त के लिए बारिश थोड़ा रुख सकती है या थोड़ी कम हो सकती है लेकिन अगर मैश इस्थखीत हुआ तो दोनों ही टीमों को एक-एक पॉइंट मिलेगा जिससे भारत को सेमिफाइनल में पहुँचने से काफी परिशानियां को सामना करना पड़ेगा